बिहार में राष्ट्रीय जनता दल के एक विधायक ने दावा किया है कि लालू यादव की औकात नहीं है कि वह Heena Shahab की मर्जी के बगैर कुछ कर लें। राजद के विधायक ने कहा कि Heena Shahab अगर राज्यसभा जाना चाहेंगी तो लालू यादव समेत पूरी पार्टी की हिम्मत नहीं है कि वह उन्हें रोक ले। विधायक ने कहा, हिना मैडम कहेंगी तो वे एक मिनट में पार्टी और विधायकी दोनों से रिजाइन कर देंगे। हम आपको बता दें कि Heena Shahab राजद के बाहुबली नेता रहे Shahabuddin की पत्नी हैं। siwan जिले के रघुनाथपुर विधानसभा से RJD विधायक हरिशंकर यादव ने आज Heena Shahab को लेकर ये दावा किया है। हरिशंकर यादव ने कहा कि राजद के सुप्रीमो लालू यादव की भी औकात नहीं है कि वे Heena Shahab को राज्यसभा जाने से रोक दें। विधायक ने कहा कि Heena Shahab तो 2020 में ही राज्यसभा चली जाती, लेकिन वे खुद नहीं जाना चाहती थी। उन्होंने खुद राज्यसभा जाने से इनकार कर दिया था। इस बार वे राज्यसभा ज़रूर जाएंगी। वे खुद नहीं जाएंगी तभी पार्टी उन्हें राज्यसभा नहीं भेजेगी, वरना राजद में किसी की हिम्मत नहीं है कि उन्हें रोक दे। हरिशंकर यादव ने कहा कि Shahabuddin के बेटे ओसामा 2024 में siwan से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। RJD के विधायक हरिशंकर यादव ने कहा कि Heena Shahab के लिए पार्टी से इस्तीफा देना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। पिछली बार ही जब Heena Shahab को राज्यसभा नहीं भेजा गया था तो वे इस्तीफा देने जा रहे थे। मैडम के कहने पर ही इस्तीफा नहीं देने को राजी हुए। इस बार अगर Heena Shahab को राज्यसभा नहीं भेजा जाएगा तो वे खुद इस्तीफा दे देंगे। गौरतलब है कि अप्रैल मई में बिहार में राज्यसभा की पाँच सीटों के लिए चुनाव होना है। राजद को दो सीटें मिलनी तय है। राजद की ओर से मीसा भारती को राज्यसभा भेजा जाना तय है। उनका कार्यकाल 2022 में समाप्त हो रहा है। वहीं दूसरे सीट पर Heena Shahab को राज्यसभा भेजने की मांग की जा रही है। Shahabuddin समर्थक जोर शोर से इसकी मांग कर रहे हैं। आज इसके लिए राजद विधायक हरिशंकर यादव ने खुला मोर्चा खोल दिया। हरिशंकर यादव Shahabuddin के करीबी माने जाते रहे हैं। 2016 में जब Shahabuddin जेल से छूटकर siwan पहुंचे थे तो उस वक्त हरिशंकर यादव ने कहा था कि Shahabuddin हमारे भगवान हैं। जब मोहम्मद Shahabuddin की मौत हुई तो उस समय भी हरिशंकर यादव ने बयान दिया था कि हिना मैडम बोल दें तो वे अभी विधायक पद से इस्तीफा दे देंगे। First Bihar news desk, Patna.